नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। भारत के स्वर्ग यानी कि लद्दाख से एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है। पर यह है कि लद्दाख के लोग इसलिए आंदोलन कर रहे थे क्योंकि वो चाहते थे कि लद्दाख एक स्टेट बन जाए और दूसरी उनकी यह डिमांड थी कि लद्दाख में शेड्यूल सिक्स अप्लाई हो जाए। बता दूँ आपको कि लद्दाख अभी यूनियन टेरिटरी है। आर्टिकल 370 हटने के बाद लद्दाख की पोजीशन जो है यूनियन टेरिटरी की बन गई थी और साथ ही साथ जम्मू एंड कश्मीर भी यूनियन टेरिटरी को बना दिया गया था। तो उनकी डिमांड को देखते हुए आर्टिकल 371 लागू होने करने जा रही है भारत सरकार, ऐसे ही सुगबुगाहट है। अभी इसकी कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। दरअसल भारत सरकार उनकी डिमांड को पूरी नहीं करने जा रही है। भारत सरकार आर्टिकल 371 को अप्लाई करने जा रही है। दरअसल ऐसी कोई अभी खबर की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन ऐसी बहुत ही ज़्यादा संभावना है कि वहाँ पे आर्टिकल 371 अप्लाई हो जाएगा, जिससे वहाँ के लोगों को शेड्यूल सिक्स वाले सारे बेनिफिट्स मिल जाएँगे काफ़ी हद तक। शेड्यूल सिक्स अभी भारत सरकार, भारत के कई राज्यों में एप्लीकेबल है, जैसे कि आसाम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा। साथ ही साथ ये भी बता दें कि आर्टिकल 371 भी भारत के कई राज्यों में एप्लीकेबल है, जैसे कि महाराष्ट्र के कुछ हिस्से हैं, जैसे विदर्भा है, मराठवाड़ा है, गुजरात गुजरात का कच्छ है, नागालैंड, गोवा, कर्नाटका, आसाम, मणिपुर, ऐसे ही कई और राज्य हैं जहाँ पर आर्टिकल 371 एप्लीकेबल है। दरअसल आर्टिकल 371 आर्टिकल 370 से बिल्कुल ही डिफरेंट है। इसमें क्या है कि आर्टिकल 371 में कुछ यूनिक पावर दे दी जाती है स्टेट को, जैसे कि उनको ये अधिकार हो जाएगा, कुछ स्पेशल अधिकार, कि वो यहाँ पे एक पर्टिकुलर किसी एरिया में किस तरह की इंडस्ट्री खोलना चाहते हैं, किस तरह के लोगों को वहाँ बसाना चाहते हैं ताकि वहाँ के इन्वायरमेंट को किसी भी तरह से नुकसान ना हो। इसी तरह की वहाँ पर और भी व्यवस्था हो जाए जिससे उनके रोज़गार पर भी कोई इम्पैक्ट ना आए और उनके इन्वायरमेंट पर भी किसी तरह का कोई फ़र्क ना पड़े। शेड्यूल सिक्स का दरअसल बेनिफिट यह है कि आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जो ट्राइबल लोग हैं उनके लिए यह पावर दे दी जाती है कि कुछ भी उनके लिए फंड वगैरह अलॉट किया जाएगा तो वह उन्हीं के हिसाब से वो खर्च किया जाएगा, उसमें किसी और का इंटरफेयर नहीं रहेगा। जैसे कि केंद्र सरकार को इंटरफेयर करना चाहे तो वो नहीं कर पाएगी, यह बेसिकली उन्हीं के लिए है। तो इस तरह की चीज़ को लद्दाख के लोग चाहते हैं कि उनके एप्लीकेबल हो जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। केंद्र सरकार उनके लिए आर्टिकल 371 को अप्लाई करना चाहती है, इस पर विचार कर रही है। दरअसल कुछ चीज़ें अभी इंडिया की तरफ से भी उठ रही हैं। इंडिया के कुछ नेता ऐसा कह रहे हैं कि जब आर्टिकल 371 हम लद्दाख पे की तरफ अगर एप्लीकेबल कर सकते हैं तो वो जम्मू एंड कश्मीर में क्यों नहीं कर सकते, वहाँ भी करना चाहिए, वहाँ भी कुछ स्पेशल स्टेटस मिल जाएगा। आर्टिकल 371 हट जब लगेगा तो कुछ तो फ़ायदा मिलेगा उनको भी। आर्टिकल 370 हट ही चुका है सभी जगह से। इसी के साथ में एक चीज़ और भी देखना बहुत दिलचस्प रहेगा कि चाइना और पाकिस्तान के तरफ से क्या रिएक्शन आता है, क्योंकि आर्टिकल 370 को अभी भी उन्होंने यह नहीं माना है कि ये हट चुका है। वो ऐसा ही मानते हैं कि आर्टिकल 370 अभी भी पहले के जैसा ही है। तो आर्टिकल 371 के लिए वो क्या करते हैं, क्योंकि आर्टिकल 370 के टाइम पर तो वो यूएन भी चले गए, तो वहाँ पर भी उन्होंने ये चीज़ें उठाई थी, लेकिन उसका उनको कोई बेनिफिट नहीं मिला, कुछ भी नहीं हुआ। भारत अपनी स्थिति पर अभी भी कायम है और भारत ने किसी से कोई सर्टिफिकेट भी नहीं लेना है कि कैसे उसे अपने देश में क्या करना है। दोस्तों आर्टिकल 371 जैसे ही एप्लीकेबल हो जाएगा वैसे लद्दाख की काया पलट भी हो जाएगी। वो उनको वैसे वो अपने हिसाब से ये देख पाएँगे कि हमको किस एरिया में किस कंपनी को जगह देनी है जिससे वहाँ के लोगों के लिए रोज़गार की उपलब्धता हो जाए और वहाँ का इन्वायरमेंट भी सेफ़ हो जाए, उसमें भी कोई दिक्कत ना आए। जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले देखा जा रहा था, इसी के लिए वो अपना प्रोटेस्ट कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, उस आंदोलन को काफ़ी उन्होंने बड़ा भी कर दिया था। इसकी अगुवाई सोनम वांगचुक कर रहे कर रहे थे। सोनम वांगचुक अपने आप में एक सेलिब्रिटी हैं और लोगों का वहाँ जन समर्थन भी ठीक ठाक था। अभी दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जम्मू कश्मीर का एक दौरा होने वाला है, तो उम्मीद है कि उसी दौरे पे शायद लद्दाख के लोगों को कुछ नया तोहफा भी मिल जाए और उनके लिए कुछ अच्छा हो जाए। अगर हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों, इससे जुड़ी हुई कोई भी और अपडेटेड न्यूज़ आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।